Hello guys, welcome to RCMakeovers। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही glamorous yet very simple and elegant makeup look. Let's get started. सबसे पहले मैंने यहाँ पे फेस को क्लीन कर दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एम्ब्रोसिस का मॉइस्चराइज़र थ्रू आउट द फेस। फिर मैं लगा रही हूँ टी जोन एरिया पे मैक का प्रेप एंड प्राइम क्रीम। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ए बी एच का ब्राउ फिलर, जिसका शेड है इबोनी। उसको मैं अच्छे से आईब्रोज़ में अच्छे से लगा दूँगी। कोई भी जहाँ पे भी, अ, फिलिंग का रिक्वायरमेंट है वहाँ पे फिल करेंगे। एक्स्ट्रा कहीं पे भी कुछ भी लाइन नहीं बनाएंगे क्योंकि इनके आईब्रोज़ ऑलरेडी बहुत प्यारे हैं, तो हम उसको जस्ट एनहांस करेंगे। So only the filling is needed here. इसके बाद मैं यहाँ पे डर्मा पैलेट क्राइलिन से डी ट्वेल्व नंबर का कंसीलर ले रही हूँ। जहाँ पे भी मुझे डिस्कलरेशन दिख रहा है वहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ। फिर मैंने यहाँ पे लिया है आई क्रीम। आई क्रीम लगाने के बाद फिर से मैंने डी ट्वेल्व लिया और यहाँ पे कंसीलर का यूज़ किया है to conceal the under eye pigmentation. फिर यहाँ पे मैंने यूज़ किया है मैक का फाउंडेशन। जो शेड मैंने यूज़ किया है वो है एन सी फोर्टी टू और फोर्टी फाइव का मिक्स, और मैंने फेस पे अच्छे से फाउंडेशन लगा के उसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर दिया है। और यहाँ पे ब्लेंडिंग करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्यूटी ब्लेंडर, जो मेरा है टी शोलो से, और मेरा ब्यूटी ब्लेंडर अभी फ़िलहाल डैम्ड है। मैंने नेक में भी अप्लाई कर दिया है। उसके बाद अंडर आइज में भी जहाँ पे हमने कंसीलर लगाया था फाउंडेशन लगा के ब्लेंड आउट कर देंगे। फिर मैं यहाँ ले रही हूँ फेंटी ब्यूटी का कॉन्टोर स्टिक। उसको मैंने जहाँ पे भी रिक्वायरमेंट है अच्छे से कॉन्टोरिंग कर दिया है, क्योंकि फेस एक कलर का हो गया है तो हमें यहाँ पे डायमेंशन देना है, उसके लिए हम लोग ये स्टेप कर रहे हैं। अच्छे से लगाने के बाद आप देख सकते हैं, अ, नोज़ एरिया में स-, हर जगह जहाँ पे भी रिक्वायरमेंट है लगाना है आपको। आप देख सकते हैं कैसे मैंने लगा दिया है, उसी तरीके से आपको लगाना है फेस के हिसाब से। उसके बाद जहाँ पे भी हमने वो कॉन्टूर लगाया है, क्रीम कॉन्टूर लगाया है, वहाँ पे डैब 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 करके हम लोग अच्छे से ब्लेंड आउट कर देंगे। फिर सारे लिक्विड प्रोडक्ट को सेट करने के लिए यहाँ पे मैं ले रही हूँ पी ए सी का ज़ीरो टू लूज पाउडर, और थ्रू आउट द फेस मैंने अच्छे से उसको लगा दिया है बहुत हल्के हाथों से। पूरा सेट होने के बाद हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे थोड़ा सा टेपर्ड ब्रश। ब्रश की मदद से हम लोग अंडर आई को सेट करेंगे और अंडर आइज में मैं थोड़ा पाउडर छोड़ दे रही हूँ क्योंकि मेरा आई मेकअप अभी रहता है, तो कोई भी फॉल आउट होगा तो उसको हम लोग इजीली कंट्रोल कर पाएंगे। यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ पी ए सी का शेडो प्राइमर, जिसको मैंने आईलिड पे अच्छे से लगा दिया है। फिर with the help of the same beauty blender उसको हमने ब्लेंड कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे लिया है बहुत ही लाइट ब्राउन कलर, और अच्छे से आउटर कॉर्नर पे लगाया है। उसके बाद नेक्स्ट शेड जो मैंने लिया है वो है थोड़ा थोड़ा सा और डार्क ब्राउन कलर, जिसको मैं इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर दोनों पे लगा रही हूँ। In the same eye simultaneously one by one मैं काम करूँगी ताकि मेरा कंसिस्टेंसी सही रहे। Once I am happy with the blending, जो मेरे को चाहिए, जितना कलर डेप्थ चाहिए वो मिल जाने के बाद जो सेंटर का एरिया मैंने छोड़ दिया है वहाँ पे मैं लगा रही हूँ ग्लिटर्स। ग्लिटर मतलब shimmer from the eye shadow palette only. और जो मैंने पैलेट यहाँ पे यूज़ किया है वो है फ्रॉम फिजिशियंस फार्मूला। आप कोई भी पैलेट लगा यूज़ कर सकते हैं। सेंटर पे शाइन लगाने के बाद आप देख सकते हैं सेंटर कितना अच्छे से उभर के आया है। यहाँ मैं अ, बहुत ही प्यारा एक स्मश्ड लाइनर कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है मैक का काजल पेंसिल। उसके बाद with the help of a pencil brush और ब्लैक आई शेडो, जो भी मैंने अ, काजल लगाया है उसको मैं अच्छे से स्प्रेड आउट कर रही हूँ। फिर मैं यहाँ पे एक लैश कर्लर लेके दोनों लैशेस को अच्छे से कर्ल कर रही हूँ बिफोर मस्कारा। एंड then यहाँ पे मैंने लगाया है टू फेस का मस्कारा अच्छे से ऑन the upper lip. फिर जो भी एक्सेस फॉल आउट पाउडर जो भी है वो मैंने रिमूव कर दिया with the help of a fluffy brush. उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया आई मैजिक का लैशेस, नंबर है zero seven, with the help of a glue from Euro Paris मैंने उसको यहाँ पे चिपका दिया है। फिर हम लोग थोड़ा सा और पाउडर कॉन्टोर लेंगे। ये वाला कॉन्टोर है duo duo contour from Nika के ब्रांड, अमेज़न में आपको आराम से मिल जाएगा। तो जहाँ पे भी हमने लिक्विड कॉन्टोर लगाया था, सॉरी जहाँ पे भी हमने क्रीम कॉन्टोर लगाया था वहाँ पे हम लोग ये प्लेस कर देंगे। फिर एक छोटे से फ्लफ़ी ब्रश के साथ मैं नोज़ को भी अच्छे से कॉन्टोर कर दूंगी क्योंकि यहाँ पे मॉडल की नोज़ को कॉन्टोरिंग की ज़रूरत है, तो हम लोग थोड़ा शार्प कॉन्टोर करेंगे। फिर यहाँ पे मैं ले रही हूँ आई मैजिक का blush with help of a fluffy brush again मैं अच्छे से उनके फेस पे ब्लश ऑन कर दूंगी, टेम्पल से लेके पूरे चीक्स तक। ब्लश लगाने के बाद यहाँ मैंने लिया है हुडा ब्यूटी का हाईलाइटर, जिसको मैं थोड़ा ब्रॉन्ज टोन पे ले रही हूँ। Highest point of the face में हम लोग ये पूरा हाईलाइटर लगा देंगे। मॉडल के स्किन टोन के हिसाब से यहाँ मैं थोड़ा ब्रॉन्ज कलर ले रही हूँ। उसके बाद with the help of Kiko Milano lip pencil मैं पूरे लिप्स पे लिप पेंसिल लगा रही हूँ मरून कलर का। फिर मैंने यहाँ पे लिया है मैक का कार्निवोरस लिप लिपस्टिक, जो मैं लिप लाइनर के ऊपर प्लेस कर रही हूँ। आई मेकअप को कंप्लीट करने के लिए यहाँ मैंने एक पेंसिल ब्रश लिया है और डार्क ब्राउन कलर से आउटर कॉर्नर को स्मच आउट कर रही हूँ। फिर स्विस ब्यूटी का मैंने यहाँ पे लिया है फिक्सिंग स्प्रे, मेकअप को लॉक करने के लिए यहाँ पे स्प्रे कर दिया है। और ये रहा हमारा फाइनल लुक। I hope आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
मुझे क्या कहोगे? सोचा था मैंने तुम आ रही थी, आंखें मिला के तुम मुझे क्या कहो।